हेलो गाइज मेरा नाम गुरी है मैंने एक टेलिस्कोप परचेज किया है ऐसे स्टोर से जिसका मॉडल लंबर है सिक्स्टी सेवन हंडडड तो आज मैं आपको इसका रिव्यों दो और अपको नोसे हमें अमेरे बॉक्स के नोगही उसके बाद हमारे पास आता है स्टेंड यह एक थ्री लेक स्टेंड है इसके बाद हमें मिलते हैं स्टेंड के स्क्रू और यूकलेम के स्क्रू इसके बाद हमारे पास आता है हमारे यूकलेम जहां हमारी ट्यूब लगेगी और स्टेंड उसके बाद हमें मिलते हैं त्री आई पीसिस रखेंगे ये स्टैंड पे लगेगी और इसके बाद है हमारे पास फाइंडर स्कोप आप इसको छोटा टेलस्कोप भी कह सकते हैं इसके बाद हमें मिलता है हमारा दैगनल जहां पर हम अपना इपीस लगाएंगे और ये है मून फिल्टर तो चलिए असेंबल करते हैं तो गाइस मैंने अपना टेलस्कोप असेंबल कर लिया है मैंने इसको यूज भी करके देखा और इसके रिजल्ट एकदम फैबलस हैं मैंने जब इसको फर्स्ट टाइम रिलीज किया अगर मैं सही बता हूँ तो मेरेको इसमें कुछ नहीं दिखा हूँ तो मेरे seller ने मैं को बहुत ही ज़्यादा help की है इसमें मैं को पूरी information उन्हें provide की मैं को एकदम अच्छे से guide किया उन्होंने कि मैं इसको कैसे use करूँ उन्हें मैं को videos provide की अगर बात करूँ इसकी assembling की इसकी assembling बहुत ही ज़्यादा easy आपको manual भी provide की जाती है अगर आपको फिर भी manual से कुछ समध नहीं आता आपको आप seller से contact कर सकते हैं आपको box पे manual पे हर जगा उनका contact number दिया होता है जिससे आप उनसे contact करके इसके बारे में हर एक information ले सकते हैं मैं तो आपको यही suggest करूँँगा कि आप seller को ले लिए और seller की responsibility खतम होएती है वो आपके साथ touch में रहते हैं जब तक आप इसको यूज कर रहे हैं आपके touch में रहा जाता है बात करते हैं मेरे opinion की अगर beginner level पे आप एक telescope लेना चाते हैं आप explore करना चाते हैं चीज़े astronomy के अंदर तो आपके लिए यह telescope best रहेगा इस price segment में यह सबसे best telescope है अगर आपको purchase करना है यह telescope interested है इस telescope में तो मैं description में आपको link provide कर दूँगा आप वहाँ से इसको purchase कर सकते हैं आपको यह वीडियो पसंद आई होगी मिलते हैं आपको next वीडियो में